आज मदर्श डे की दिन हम दंतेवाडा जिले की अती सवेदन सिल गाउं पकना चुवा में रहने वाली एक मा का दर्द आपको दिखाएंगे जिसका जवान बेटा मुखे धारा से भटक कर तक रिबं 10 साल पहले मावासंगड़ से जा मिला जिसकी पहचाना जिलाके में हाटकोर मावादी के रुप में होती है वही बिमार बुढ़ी मा अपने बेटे को देखने आखों में उमीद संजग हुई है कि एक दिन उसका बेटा घर जरू लोटेगा बच्चा भले ही कितना ही अपरात क्यों न कर ले सारे लोग नाते रिष्टे भले ही तोड़ चुके हो लेकिन बच्चे की मा की ममता कभी खत्म नहीं होती ऐसे ही एक मात दूले हैं जो अपने बेटी की याद मी आज भी बिलग पड़ती है बेटा दस साल पहले नकसल संगठन में कब सामिल हो गया मा को पता ही नहीं चला लेकिन जब पता चला तो दूले के पैरो तले जमिन की सक गई जब हमारे टीम पांच लाक रुपे की हाट कोरी नामे नकसली बुद्रा की मा से मिलने जिला मुख्याले से करीब 50 किलिमेटर दूर पखना चुवा का पहुंची बुद्रा का नाम लेते ही मा पहले तो रो पड़ी जवान बेटे का घर छोड़ जाने की वज़ा सी दूले के उपर दूखों का पहाट तूट पड़ा बुद्रा को तलासा गया लेकिन मिला नहीं महिने भर बात पता चला की वह नकसली बन चुका है दूले कहती है बुद्रा की लास नहीं देखना चाती हर दिन इस बात कब है रहता है बेटा मारा न जाए वही लंबे समय से दूले गंभीर विमारी से जूज रही है आज भी दूले के बुढ़ी आखे बेटे के घर लोटने का इंतिजार कर रही है दरसल बुद्रा अपने माता पिता का बड़ा बेटा है बुद्रा के दो छोटे भाई है जो गाओं में रह कर मजदूरी करते हैं बुद्रा की पत्नी और एक छोटा बेटा भी है बेटे ने आज तक अपने पिता बुद्रा की सूरत नहीं देखी साधी के कुछी दिनों के बाद बुद्रा रात के अंधेरे में अपने घर परिवार को छोड़ कर चले गया बेटे के अचानक घर से चले जाने के बाद बहु और पोते की जिम्मदारी बिमार बुढ़ी मा पर आ गई दूले जैसे तैसे बहु और पोते को पाल रही है पोते को सहार की इसकुल में पढ़ा कर अच्छी सिक्षा दिलाना चाहती है मगर एक तरफ बिमार शरीर तो दूसरी तरफ पैसो की तंगी की वज़ा से दूले हिम्मत हार रही है दूले ने एसेन 24 के माध्यम से अपने बेटे बुध्रा से कहा है कि बेटा यदि तुम मुझे सुन रहे हो तो घर लोटाओ तुम्हें देखने मेरी आखे तरज गई है मैं बिमार हूँ जिंदगी के आकरे दिन तुम्हारे साथ पुजारना चाहती हूँ पहु और बेटा भी तुम्हारा इंतिजार कर रहे है दंते वाडा में ना जाने ऐसी कितने ही दूले होंगी जिनके बेटे मुख्यधारा से भटक गए जिन्हें अपने जिगर के टुकरे के दूर होने का दर्द सताता होगा वो माए भी होंगी जो रोज सिर्फ यह सोस्ती होंगी कहीं मेरा लाल भी मारा ना जाए दंते वाडा इसपी डाक्टर अभिसेक पल्लो ने भी बताया की बुध्रा सोणी कटे कलियार बलाक की पकना चुवा पंचयात का रहने वाला है बुध्रा एल जी एस कमांडर है इसके उपर छत्तेजगर सासन की इनामी पालिसी के तहद पाँच लाक रुपए का इनाम भी घोसित है बुध्रा बिधायक भीमा मंडावे की हत्या में भी सामिल रहा है कटे कलियार छेत्र में पिछले दस सालों से बुध्रा सक्री है बुध्रा मेरा बेटा है दस साल पहले वो एक दिन अचानक रात में घर से निकल गया हमें किसी को पता ही नहीं चला वो कभी हम से मिलने नहीं आता है मैं बीमार हूँ वो इस वट किस जगह में है मैं नहीं जानती बुध्रा तुम कहींपे भी हो जल्दी घर आजाओ मैं बिमार हूँ, कहीं भी हो, समा चार सुन रहे हो तो भी आजाओ, तुम्हारी मा, बीबी और बच्चे तुम्हें बहुत याद करते हैं, हम तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं सबतकर करना माम बच्चे, परिजु को साथ हूँ, को यहां को तुम्हार खाया है? का निवी पहानू कौ की कि घघका नंवा करने का एजना दो का जब फिक हम वाभाफ सी शव्ही कें अन्रुन मेख का तुल मेर्ग पह मेले 24 hp करात में घर से निकल गया हमें किसी को पता ही नहीं चला वो कभी हमसे मिलने नहीं आता है मैं बिमार हूँ वो इस वक्त किस जगा में है मैं नहीं जानती गुद्रा तुम कहीं पे भी हो जल्दी घर आजाओ मैं बिमार हूँ कहीं भी हो समा चार सुन रहे हो तो भी आजाओ तुम्हारी मा बीबी और बच्चे तुम्हें बहुत याद करते हैं हम तुम्हारा इंतिज कर रहे हैं बेरो रिपोर्ट एसी एन ट्वंटिपॉर्ट